हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 13 जनवरी और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 13 जनवरी 2024 से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। पसंद आएगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। और चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। साठ परसेंट लोग ऐसे हो जो वीडियो देखते हो, ठीक है, सब्सक्राइब भी किए हो, लेकिन तीस परसेंट लोग ऐसे हो जो वीडियो तो देखते हो रोजाना लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हो, तो वो लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए बात करेंगे हम लोग लास्ट डे के क्वेश्चंस की, उसके बाद आज की तरफ बढ़ेंगे। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस किस महापुरुष की जयंती पर मनाया जाता है, तो स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर मनाते हैं। इसके अलावा हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी हुआ है और इसमें भारतीय पासपोर्ट अस्सीवें स्थान पर रहा है। और अभी छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने अयोध्या तीर्थ यात्रा के लिए रामलला दर्शन योजना शुरू करने का फैसला लिया है। इसके अलावा स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार जारी किए गए, जिसके बारे में कल डिटेल में आपको बताया गया था सब कुछ। एक लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों के मामले में सबसे स्वच्छ शहर बनकर के उभरा इंदौर और सूरत, इस बार दो सबसे स्वच्छ शहर हैं, याद रखना। इसके अलावा सबसे स्वच्छ राज्य बनकर के इस बार महाराष्ट्र उभरा है, ये बात ध्यान रखना, महाराष्ट्र इस बार सबसे स्वच्छ राज्य है। अठारह से इक्कीस जनवरी तक निर्धारित विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन ये बेगमपेट हवाई अड्डा पर किया गया, ये हैदराबाद में पड़ता है, हैदराबाद में है, ठीक है ना। आईएलओ की रिपोर्ट के अनुसार 2024 में वैश्विक बेरोजगारी दर जो है वो पाँच दशमलव दो परसेंट हो जाएगी। और सेरिंग टोबगो टोबगे ये बन गए हैं दूसरी बार भूटान के प्राइम मिनिस्टर। रक्षा मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव और महानिदेशक के रूप में समीर कुमार सिन्हा जी को नियुक्त किया गया है। और राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2024 ये नासिक महाराष्ट्र में आयोजित किया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी एफआईएच ने वाईकॉम 18 के साथ चार सालों के लिए डिजिटल राइट्स पर या कहें मीडिया राइट्स पर समझौता किया है। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली रिवीजन। अब हम बात करेंगे आज की करंट अफेयर की, लेकिन उससे पहले इसकी पीडीएफ और क्विज कहाँ मिलेगी। पीडीएफ आपको यहाँ पर फ्री पीडीएफ सेक्शन में मिलेगी mjt ऐप पर, और यहीं फ्री क्विज सेक्शन में आपको क्विज इसकी मिल जाया करेगी। डेली क्विज और डेली पीडीएफ का आप लाभ उठाया करें, बिल्कुल फ्री में mjt ऐप पर ये चीज़ें मिलेंगी। MJT app Google Play Store पर मिलेगा। चलिए आगे, पहला क्वेश्चन, हाल ही में मालदीव ने किस देश के साथ 20 महत्वपूर्ण समझौते किए? तो मालदीव दोस्तों चाइना के साथ 20 महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। देखो मालदीव और इंडिया के बीच अभी कंट्रोवर्सी चल रही थी, आपने देखा बीच में जब मोदी जी पहुंच गए थे लक्षद्वीप में। तो यहाँ पर देखो मालदीव इस बार क्या हुआ, जैसे देखो जब ये चुनाव लड़ रहा था, जब चुनाव के नतीजे आए, जब ये बन करके आया मोहम्मद मुइज्जू जो था, जब ये राष्ट्रपति बना, उसी टाइम से सबको पता ही था कि भाई ये चीन समर्थित ये व्यक्ति है और चाइना के सपोर्ट से ही यहाँ पर ये प्रेसिडेंट बना है एक प्रकार से। और हम सब लोगों ने भी बहुत बार चर्चाएं की कि ये प्रो चाइना है, क्योंकि इसकी पॉलिसी ऐसी थी, मतलब ये भारत को वहाँ से हटाने को लेकर के ही चुनाव में कैंपेन कर रहा था। तो आते ही किया भी इसने, इंडिया आउट कैंपेन अपना जारी रखा। भारत की जो सेनाएं वहाँ पर काम करती थी उनको भगाना शुरू किया, वहाँ से हटाना शुरू किया। ये सब हो ही रहा था तो पीएम मोदी जी एक बार चले गए लक्षद्वीप में, जा कर के वो नहा लिए और उसके बाद कहे कि आओ भैया यहाँ सब लोग, ये भी अच्छा है। अब इतना कहना था कि सब लोग तुरंत कयास लगाने लगे, अंदाज़ा लगाने लगे कि भाई मालदीव से अपने रिलेशन हो रहे हैं ख़राब, तो हम लोग अपने पर्यटन को मालदीव को क्यों दें। मतलब भारत जो है ये बहुत सारे पर्यटक भारत के जाते हैं, खास करके सेलिब्रिटीज़ वगैरह जाते हैं मालदीव और वहाँ पर फ़ोटो वगैरह पोस्ट करते हैं सोशल मीडिया पर। इससे इनकी और पॉपुलैरिटी हो जाती है और इनकी इकोनॉमी चलती है। इनकी इकोनॉमी का 90% हिस्सा जो है वो केवल और केवल पर्यटन से आता है। अब इसमें बहुत सारी मात्रा में भारतीय होते हैं पर्यटक। अब यहाँ पर जब लक्षद्वीप को आ, किया गया कि लक्षद्वीप जो है ये आए, तो यहाँ के तीन मंत्री, एक्चुअली मैं इस पर मैं वीडियो बनाना चाहता था लेकिन समय नहीं मिल पाया, यहीं पर जान लो पूरी व्यवस्था में पूरी कहानी बता दे रहा हूँ आपको। यहाँ के तीन मंत्री जो हैं, बड़बोले मंत्री, वो भारत के पीएम को, भारत के प्रधानमंत्री को उल्टा सीधा बोल दिए, भला बुरा बोल दिए। इतना करना था कि भारत के जितने भी सेलिब्रिटी हैं वगैरह हैं, सब लोग इसको आड़े हाथे लिए और फिर इनको क्या किए, रिप्लाई में करने लगे कि भैया मालदीव मत जाओ और अपने लक्षद्वीप के आइलैंड को एक्सप्लोर करने को सब कहने लगे। इतने में इसराइल जो था वो भी यहाँ पर कूद पड़ा। एक्चुअली में उसके कूदने का कारण भी था, यहाँ पर वो एक मंत्री जो थी वो पीएम मोदी को इसराइल का पपेट बोल दी थी, तो इस वजह से इसराइल भी इन्वॉल्व हो गया और इसराइल पहले से ही इस पर मतलब इसको डील मिली हुई थी कि लक्षद्वीप में पानी को साफ करने का जो है जिम्मेदारी ये उठाएगा। तो इसने अपना कार्य कहा कि भैया अब हम डे वन से ही शुरू कर देते हैं, कल से ही शुरू कर देते हैं, और मालदीव आ गया। फिर इतने में टाटा ग्रुप आया। टाटा ग्रुप ने कहा कि हम यहाँ पर दो बढ़िया बढ़िया होटल अपना बना देंगे जिससे लोग जाएंगे लक्षद्वीप में तो रुकेंगे वहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें होने लगी, मतलब कि लक्षद्वीप का पर्यटन जो है वो 3500% बढ़ गया। लक्षद्वीप के बारे में सर्चेज लोग बहुत तेज़ी से कर रहे हैं और यहाँ पर तेज़ी से जाने की सोच भी रहे हैं। पानी वगैरह की व्यवस्था हो जाए तो उसके बाद सब लोग जाएंगे भी। अभी क्या करना है, सबको अपने अपनी बोतल स्वयं ले जाना है फिलहाल। अब आते हैं मोहम्मद मोइज्जू पर। देखो मोइज्जू और भारत दोनों की अगर बात करें हम लोग, तो मोइज्जू जो हैं ये भारत से रिलेशन गड़बड़ किए, इसमें इनका तो घाटा ही है, इनका तो बहुत कुछ घाटा है।
भारत का अगर डायरेक्टली देखा जाए तो डायरेक्टली भारत का तो घाटा नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली बहुत बड़ा घाटा है। इसके पीछे का कारण समझो, भारत के जस्ट नीचे ही है। चलो मैं मैप में ही आपको दिखाता हूँ। अगर आप वर्ल्ड मैप में देखोगे तो यहाँ पर ये रहा अपना प्यारा भारत, और यहाँ पर अगर आप नीचे आओगे ना तो ये वैसे तो दिखता भी नहीं है, इतना छोटा सा देश है, बहुत सारा छोटा सा देश है। ये आपको दिख जाएगा, ये मालदीव है, ठीक है। यहाँ पर मालदीव है और ये मालदीव के ये छोटे-छोटे बहुत सारे आइलैंड हैं, है ना। और लक्षद्वीप की बात करें तो केरल से आप इधर आओगे तो ये है लक्षद्वीप आइलैंड, यहाँ पर भी लक्षद्वीप के बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं, ठीक है जी। आ जाते हैं मालदीव पर। तो देखो अगर स्ट्रेटेजिकली देखो ना तो यहाँ पर क्या होता है कि भारत मालदीव पर अगर अपनी सेना रखता था तो इसी के बहाने, इसी के जरिए ये पूरा पूरा यहाँ पर हिंद महासागर क्षेत्र में दबदबा रखा करता था। चाइना को यहाँ से प्रॉब्लम होती थी। अब चाइना घेरने पर लगा ही हुआ है, भारत के जितने पड़ोसी देश हैं उनको ये घेर रहा है। ऐसे में मालदीव का चाइना की गोद में जाना ये भारत के लिए स्ट्रेटेजिकली थोड़ा सा कंसर्न है, ठीक है। यहाँ पर अब चाइना बैठ जाएगा, इधर हम्बनटोटा बंदरगाह है ही है, इधर बांग्लादेश को लोग काफ़ी लोन दे रखे हैं, म्यांमार को लोन दे रखे हैं, म्यांमार में तो तख्ता पलट हुआ ही है, और इधर आ जगह आ जाओगे तो चाइना तो फिर उसका नौकर ही है। इसके अलावा इधर भी अब देखो ये सब जगह ना यही करता है चाइना, लोन दो, कर्ज में डुबाओ, उसके बाद कब्जा कर लो। तो ऐसी स्थिति में अब मोहम्मद मुइज्जू जो गए हैं, जो 20 समझौते करके आ गए हैं, ये ये नहीं समझ रहे हैं कि ये ये शी जिनपिंग जो है इनको लपेटेगा काफ़ी अच्छे से, और फिर ये भी उसी स्थिति में आ जाएंगे जिस स्थिति में एक समय पर श्रीलंका आ गया। श्रीलंका के राष्ट्रपति को भागना पड़ा था, और इंटरेस्टिंग बात यह है भाग करके वो मालदीव ही शायद गए थे ना, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है क्लियर। राष्ट्रपति जो हैं श्रीलंका के वो भगे थे जब, शायद सिंगापुर गए थे कि मालदीव गए थे, दोनों में से एक जगह गए थे। फिलहाल ये बीच जो समझौते हुए हैं इसमें डायरेक्टली तो चाइना ने नहीं कहा है कुछ कि हम डायरेक्टली तुमको पैसे देंगे, लेकिन क्योंकि भाई इनकी काफ़ी अच्छी खासी बदनामी भी हो चुकी है शी जिनपिंग की, कि ये डायरेक्टली अगर पैसा दिए तो मतलब समझो कि वो देश जो है वो डूबा, क्योंकि इनका पैसा देने की पॉलिसी बड़ा अजीब है। मतलब आप समझो जितना वर्ल्ड बैंक जिस रेट पर दे रहा होता है, आईएमएफ जिस रेट पर दे रहा होता है, उस रेट के लगभग दो गुने के इंटरेस्ट रेट पर ये लोन देते हैं चाइना वाले। और जब इंटरेस्ट रेट ज़्यादा रहेगा और ऐसे देश को इतना बड़ा लोन दे दोगे, वो मांगेगा दस रुपये, उसको दे देंगे सौ रुपये, ले जाओ भैया सौ रुपये। उसकी कैपेबिलिटी ही पे, उसकी मतलब खर्च करने की क्षमता ही दस रुपये है, उसके सौ रुपये जब आ जाते हैं तो फिर वो भी इधर उधर का खर्च करने लगता है। फिर बाद में पता चलता है भैया इतना तो इंटरेस्ट चढ़ गया, अब वो इंटरेस्ट ही चुका नहीं पाता है। तो फिर कहता है तब तब चाइना कहता है कि एग्रीमेंट खोल करके देखो, मैंने तो कहा था उसमें अगर आप नहीं चुका पाओगे इतने सालों में तो फिर हम इस पर इतने वर्षों तक कब्जा कर लेंगे। अब यही श्रीलंका के साथ हुआ, निन्यानवे साल के लिए लीज पर चला गया है, ठीक है, हम्बनटोटा बंदरगाह। यहाँ पर भी इन्होंने कहा आपदा जोखिम न्यूनीकरण पर काम करेंगे। ये वही है डिजास्टर मैनेजमेंट जहाँ पर अब तक चाइ इंडिया की सेना लगी रहती थी, इंडियन नेवी काम करती थी, लेकिन अब वहाँ चाइना आएगा।
नीली अर्थव्यवस्था, ब्लू इकोनॉमी, मतलब कि समझ लो मछली वगैरह का उत्पादन ये लोग बहुत करते हैं, तो इसके लिए भी ये अब चाइना पर निर्भर रहेंगे। डिजिटल इकोनॉमी में भी काम करेगा, आ, मतलब समझ लो कि डिजिटली जा रहा है चाइना, और चाइना चोरी तो करता ही है। पर्यटन सहयोग इन सब के लिए करेगा। पर्यटन सहयोग के लिए मोहम्मद मुइज्जू कह रहे हैं कि भारत हमको छोड़ दिया है, भारत जो है, भारत के जो पर्यटक हैं वो नहीं आने को कह रहे हैं, तो आप लोग अपना पर्यटक भेजो, ठीक है। तो देखो अब चाइना भेजेगा, कह तो रहा है यही भाई। फिलहाल अगर इन दोनों पर हम लोग थोड़ा सा इन दोनों के रिलेशन पर नज़र डालें तो 2022 भर में इनका द्विपक्षीय व्यापार हुआ था कुल चार सौ इक्यावन दशमलव दो नौ मिलियन डॉलर के। अब इस चार सौ इक्यावन दशमलव दो नौ मिलियन डॉलर में ना आपको जानकर हैरानी होगी कि साठ हजार साठ हजार यूएस डॉलर मालदीव से गया है चाइना की तरफ, यानी मालदीव ने एक्सपोर्ट किया है। ठीक है जी, बहुत इंटरेस्टिंग बात है, इसको सुनिएगा। चार सौ इक्यावन दशमलव दो एक जो है ये चाइना ने एक्सपोर्ट किया है मालदीव को, चाइना जो है एक्सपोर्ट किया है। अच्छा जी, अब इसको क्यों बता रहे हो? क्योंकि इन लोगों ने इस बीच समझौते में ही एक बड़ा समझौता किया है एफटीए का, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ये होता है कि दो देशों के बीच में ट्रेड को लेकर के अगर ये एफटीए पर साइन हो गया फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर, तो इसका मतलब कि आप अगर हमारे यहाँ कुछ बेचने आओगे तो आपसे हम टैक्स नहीं लेंगे, आप फ्री में ट्रेड करने आ सकते हो। ठीक है जी। अब यहाँ पर जब दोनों बराबर बराबर के अगर व्यापार करने वाले होते हैं तब तो फायदा कुछ दिखता है कि चलो भाई सौ चीज़ तुम बेच रहे हो, सौ चीज़ का हम बेच रहे हैं, तो चलो बराबर, या फिर नब्बे का भी हम बेच रहे हैं तो अच्छे से हो जाएगा ट्रेड। यहाँ पर देख रहे हो निन्यानवे परसेंट चाइना बेच रहा है। अब चाइना कह रहा है हम बेचेंगे यहाँ पर आपके यहाँ आकर, और साठ हज़ार डॉलर केवल ये बेचे हैं भाई साहब 2022 में, और ये चाइना को साठ हज़ार में बेचने में कह रहे हैं कि हमसे न लेना। तो आप समझो कि कौन ज़्यादा बुद्धिमान यहाँ पर है। फिलहाल आप जो भी होगा आगे देखा ही जाएगा। मुझे तो भैया इनका भविष्य अंधेरे में दिख रहा है, और मैं ऐसा इस वजह से नहीं कह रहा हूँ कि भारत से रिलेशन इनके ख़राब हुए हैं, बल्कि इसलिए भी कह रहा हूँ कि मती मारी गई है इनकी। आगे बढ़ते हैं। किस देश ने उपग्रह आइंस्टीन प्रोब लॉन्च किया? तो देखो यहाँ पर चाइना जो है ये एक नया उपग्रह भी लॉन्च किया है आइंस्टीन प्रोब नाम से। चाइना ना बहुत ही एग्रेसिवली बढ़ रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा चिंता की बात है भारत के लिए। भारत का असली दुश्मन ये पाकिस्तान ये सब सब नहीं है, चाइना है। और चाइना बहुत ही समझ लो एग्रेसिवली बढ़ रहा है। आ, मैं अभी इतिहास पढ़ा रहा था अभी कल की आ, उसमें क्लास में, तो उसमें शेरशाह सूरी और हुमायूं को जब बता रहा था तो उसमें भी यही आया था। शेरशाह सूरी जब अपनी सेना बढ़ा रहा था, जब अपना सब कुछ विस्तार कर रहा था, तो हुमायूं को लगा अरे ठीक है हम इतने बड़े हैं और हम जब चाहेंगे इस पर अटैक करके एक ही बार में एक ही झटके में ले लेंगे। लेकिन जब बाबर था उसी समय बाबर ने आगाह किया था कि भैया इस बंदे से बच करके रहना।
यहाँ पर जो हुमायूं था वो दिक्कत कर गया, वो वो मतलब हल्के में ले लिया और बाद में शेरशाह जो है इसको बढ़िया से पटखनी दे दिया, एक बार नहीं दो दो बार। तो यही होता है। फिलहाल चाइना जो है ये तेज़ी से बढ़ रहा है और इस वजह से अमेरिका को भी, अमेरिका की भी हालत ख़राब है, अमेरिका भी बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं है, इसलिए भारत से अच्छा रिलेशन बना के रख रहा है। और आपको क्या लगता है कि रसिया का इतना खुला सपोर्ट किया इंडिया ने, फिर भी अमेरिका चाइना अमेरिका चुप रहा, ऐसा क्यों किया? क्योंकि अमेरिका जानता है कि हमारा जो कंपटीटर है इस समय चाइना है और चाइना को अच्छे खासे से टक्कर दे सकता है उसी का पड़ोसी भारत। आगे फिलहाल ये यहाँ पर आ जाते हैं क्वेश्चन पर। आइंस्टीन प्रोब नाम का ये खगोलीय उपग्रह जो लॉन्च किया है चाइना ने, इसको ब्रह्मांडीय घटनाओं का अध्ययन करने के लिए लॉन्च किया है। भाई कह तो यही रहे हैं, वैसे लोग कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। फिलहाल ये कमल के आकार का है सैटेलाइट, आइंस्टीन प्रोब नाम लिखा रखा है इसका आइंस्टीन के सम्मान में। और बारह पंखुड़ियाँ दो पुंकेसर है इसमें, मतलब एक प्रकार से कमल का ही पूरा रूप दिया गया है इसमें, ठीक है जी। तो ब्रह्मांडीय घटनाओं का ये अध्ययन करेगा। अगला, अब चाइना से रिलेटेड पिछले दिनों में जो करंट अफेयर के क्वेश्चन आए उनको हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। डोंग जू जो हैं अभी रक्षा मंत्री बने, एक रक्षा मंत्री तो गायब हो गए थे, बाद में पता चला कि वो निपट गए। दूसरा, पृथ्वी पर सबसे गहरी, सबसे गहराई पर स्थित इसने लैब लॉन्च की है, दो दशमलव पाँच तेईस सौ समथिंग के मीटर के नीचे है, मतलब कि लगभग ढाई किलोमीटर अंदर है। दुनिया का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट लॉन्च किया इसने। दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर शुरू किया इसने। वित्तीय जोखिम के लिए एक प्रांत एक नीति योजना शुरू की। दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट लॉन्च किया। विश्व का सबसे बड़ा घोस्ट पार्टिकल डिटेक्टर ट्राइडेंट अभी निर्मित किया है चाइना ने। आगे बढ़ते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के अनुसार, अच्छा एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा भाई, देखो अगर वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक क्यों नहीं करते हो? लाइक कर दिया करो। जिस दिन मैं कहता हूँ उसी दिन करते हो। देखूंगा मैं जबकि पिछले तीन चार दिनों में किस दिन मैंने बोला था तो पता लगेगा चौथे दिन मैंने बोला था, उसमें पता लगा कि ग्यारह सौ लाइक आ गए या बारह सौ लाइक आ गए। बाकी दिन जिस दिन नहीं बोला उस दिन आठ सौ लाइक ही रह जाते हैं, सात सौ लाइक रह जाते हैं, नौ सौ लाइक रह जाते हैं। इसको आप लोग कर दिया करो ना अपने मन से, इसको रोज कहना ना पड़े जिससे। वैसे भी मैं वीडियो के बीच में कहता नहीं हूँ जल्दी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के अनुसार भारत कब तक पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा? तो भारत बन जाएगा दो हज़ार अट्ठाईस तक। यहाँ पर इन्होंने फाइनेंशियल ईयर की बात की है और फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार अट्ठाईस तक कहा है कि भारत ये पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी भी बन जाएगा, साथ ही साथ भारत थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी भी बन जाएगा। निर्मला सीतारमण जी वित्त मंत्री हैं और इन्होंने ये अभी वाइब्रेंट गुजरात समारोह में अपनी स्पीच के दौरान बताई।
वित्तीय वर्ष 2028 की अगर मैं बात करूं तो इसका मतलब होता है वित्तीय वर्ष 2027-28, यानी कि एक अप्रैल, एक अप्रैल 2027 से लेकर के 31 मार्च 2028। ये बात तो समझ रहे हो ना आप, 1 अप्रैल से 31 मार्च तक फाइनेंशियल ईयर चलता है, ठीक है, भारत में। तो यहाँ पर देखो भारत में सबसे तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और 2047 तक हम लोग विकसित भारत होंगे, तब 30 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी हो जाएगी अपनी। अभी कितनी है? अभी 3.4 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी है, यानी लगभग 10 गुना हम लोग को और बढ़ना है आगे। अभी हम लोग भारत की अभी जो भारत है वो पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है दुनिया की, जिसमें भारत से ऊपर अमेरिका है, चीन है, जापान है और जर्मनी है। तो हम लोग 2027-28 तक तीसरी बनेंगे, यानी कि अमेरिका और चीन के बाद तीसरा होगा भारत। अमेरिका और चीन को पीछे करने में बहुत टाइम लगेगा और उसमें चाइना को शायद हम लोग पीछे ही ना कर पाएँ, अमेरिका को 2070 तक पीछे कर पाएंगे। एक रिपोर्ट आई थी ब्लूमबर्ग की, उसके अनुसार ये बताया गया था कि भारत जो है 2070 में अमेरिका को पीछे कर देगा इकोनॉमी के मामले में, और चाइना जो है फिलहाल तब भी और आगे ही रहेगा। आगे, भारतीय नौसेना को हाल ही में किस नाम से भारत का पहला स्वदेशी स्टारलाइन ड्रोन प्राप्त हुआ? तो दोस्तों भारतीय नौसेना को अभी हाल ही में दृष्टि 10 नाम से भारत का पहला स्वदेशी स्टारलाइन ड्रोन प्राप्त हुआ है। ये है दृष्टि 10। इसको अडानी ग्रुप ने एक इजराइल की कंपनी के साथ मिल करके बनाया हुआ है। ये एक स्टार लाइनर ड्रोन है दृष्टि 10 नाम से। इसे पहला स्वदेशी मीडियम अल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस यानी मेल ड्रोन कहा जा रहा है। तो इसराइल की एक रक्षा फर्म है, एक कंपनी है, डिफेंस कंपनी है, एल्बिल्ट सिस्टम्स। तो एल्बिल्ट सिस्टम और अडानी डिफेंस एंड एरोस्पेस, इन दोनों के साथ मिलकर के बनाया गया है। अच्छा, इसराइल में एक बहुत ही पॉपुलर एक स्टार लाइनर ड्रोन है हर्मीस 900। तो उसी हर्मीस 900 का ही समझ लो एक प्रोटोटाइप है, एक उसी का प्रकार है जो दृष्टि 10 के नाम से भारत में उड़ेगा, ठीक है। और मिला किसे? भारतीय नौसेना को। अगला, हाल ही में चीनी उद्योग में सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला कौन बनी? देखो भैया, पहली, पहला, पहले अगर मिले तो तुरंत समझिए वो क्वेश्चन हो गया इंपॉर्टेंट, और अगर पहली महिला मिल जाए तो वो हो गया डबल इंपॉर्टेंट, ठीक है, याद रखना। तो सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार चीनी उद्योग में पाने वाली पहली महिला बन गई हैं दीपा भंडारे। दीपा भंडारे, इनका नाम आपको याद रखना है। यहाँ पर यह दीपा भंडारे दिख रही हैं। चीनी उद्योग में एक्चुअली में ये पहले ना आ, इनके हस्बैंड काम करते थे, इनके हस्बैंड की डेथ हुई, उनके नाम पर इनको नौकरी मिली। इनको जब नौकरी मिली तो इन्होंने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया। मतलब होता है ना कहीं कहीं पर महिलाओं को जब अपॉर्चुनिटी मिलती है तो बहुत ज़्यादा कमाल कर जाती हैं। तो यहाँ पर इन्होंने ऐसा ही किया और इस वजह से इनको क्या किया गया, सम्मानित किया गया।
किसने सम्मानित किया? शरद पवार जी ने। ठीक है, शरद पवार आपको दिख रहे हैं, ये वस, वसंत दादा शुगर इंस्टीट्यूट के अध्यक्ष हैं वर्तमान में, इन्होंने ये पुरस्कार दिया है। अब पहली महिला को देख लेते हैं। नीना सिंह अभी सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली महिला बनी है, अभी कुछ दिन पहले ही की न्यूज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर सवीरा प्रकाश पाकिस्तान में चुनाव लड़ने वाले पहली हिंदू महिला हैं। लाल रिनपुई ये मिजोरम की पहली महिला मंत्री बनी है, नई सरकार आई है। कंचन देवी आईसीएफआरआई की पहली महिला महानिदेशक बनी है। शीतल महाजन को माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से हाई स्काई डाइव करने के का करने वाली ये पहली महिला बनी। शेख हसीना दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली पहली महिला प्रमुख बनी, अभी पांचवी बार ये प्राइम मिनिस्टर बनी हुई हैं। Sudha Murty global Indian award पाने वाली पहली महिला है और जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड के 118 साल के इतिहास में ये पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं। आगे महामैराथन का करंट अफेयर का पार्ट टू कल अपलोड कर दिया गया, कल शाम को आठ बजे आया ये क्लास। आप लोग जो है अगर नहीं देखो तो उसको जाओ फटाफट से देख डालो। महामैराथन की जो सीरीज चल रही है इसका दो एपिसोड आ चुका है और इन दो एपिसोड को देखने के बाद ही ना आपके अंदर बहुत ही अच्छा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। ये सीरीज एक हज़ार क्वेश्चन तक चलने वाली है और आप लोग का जिनका भी जहाँ भी जो भी एग्जाम लगा हुआ उन सब के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोई भी लोग ये मत कहना कि मेरे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। जा करके देखो, फ्रेश कंटेंट, अपडेटेड कंटेंट है, इसको अच्छे से आप तैयार कर डालो। महामैराथन करंट अफेयर की सीरीज, ठीक है, शाम को आठ बजे आती है। अगला देखो, ये वीडियो सेक्शन में रहता है, लाइव नहीं होता है, तो आप वीडियो सेक्शन में ही ढूंढेंगे तो वहां पर आपको मिलेगा। जनवरी 2024 में डब्ल्यूटीओ में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया? तो डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसमें भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं सेंथिल पांडियन सी। सेंथिल पांडियन सी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये यूपी कैडर के दोस्तों आईएएस ऑफिसर रहे हैं और इनको अभी भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है विश्व व्यापार संगठन में। ये 31 मार्च से 2024 से अपना पद ग्रहण करेंगे, जब वर्तमान में जो वहां पर भारत के राजदूत हैं ब्रजेंद्र नवनीत, वो रिटायर हो जाएंगे तब, ठीक है। तो इनको अगले तीन वर्षों के लिए नियुक्त किया जाएगा। 2002 बैच के आईएएस अधिकारी हैं उत्तर प्रदेश कैडर के। विश्व व्यापार संगठन की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, जिनेवा में हेडक्वार्टर है, महानिदेशक हैं नगोंजी ओकोंजो इवेला। अच्छा, एक चीज और, ये एक डब्ल्यूटीओ है, ठीक है जी। एक होता है यूएनडब्ल्यूटीओ, यूनाइटेड नेशन का डब्ल्यूटीओ, ध्यान रखना ये अलग चीज है। ये है यूनाइटेड नेशन का डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन। क्या है? टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है। तो टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर अलग है, तो हेडक्वार्टर भाई जब संस्था ही अलग है तो हेडक्वार्टर भी अलग होगा। इसका हेडक्वार्टर है मैड्रिड में, और कई कई बार ये कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर पूछ लेता है कि बताओ यूएनडब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है। जल्दबाजी में जो होते हैं भाई साहब लोग, वो बहुत तेजी से जिनेवा लगाकर चले आ जाते हैं, लेकिन गलत हो जाता है। ध्यान रखना, डब्ल्यूटीओ अगर केवल लिखा रहे तब जिनेवा लगाना है। अगला, किस हवाई अड्डे को वर्ष 2023 के लिए विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब दिया गया?
तो 2023 के लिए विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा बना है दोस्तों चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर का। ये बारहवीं बार बना हुआ है, बारहवीं बार, सोचो बारहवीं बार विश्व का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट बना हुआ है। ठीक है, पिछले दो बार से नहीं बन रहा था, लेकिन एक बार फिर से अब आ गया है अपनी पुरानी पोजीशन पर। एयरपोर्ट ऑफ द ईयर चुना गया है, स्काई ट्रैक्स की ये रिपोर्ट आई हुई है, world best airport Singapore Changi airport. ठीक है, इससे पहले दो साल के लिए कतर का हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये टॉप पर चुना गया था, उसके बाद ये फिर से आ गया और चांगी एयरपोर्ट फिर से अब इस लिस्ट में शामिल हो गया। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश के वैज्ञानिक जो हैं भारत के अंतर अंटार्कटिका अभियान में शामिल हुए? तो दोस्तों बांग्लादेश और मॉरिशस, इन दोनों देशों के अभी साइंटिस्टों को अनुमति मिली है कि भारत के अंटार्कटिक अभियान में वो शामिल हो सकते हैं और भारत के साथ मिलजुल करके जाकर रिसर्च कर सकते हैं। देखो अंटार्कटिका में वैसे कोई क्षेत्र डिसाइड नहीं है किसी का, वहाँ पर ऐसा किया गया है कि चलो ठीक है आ करके सब लोग एक्सप्लोर वगैरह कर सकते हो, कोई वहाँ अस्थायी निवास नहीं ले सकता है। कोई साइंटिफिक रिसर्च वगैरह करनी है तो जा करके करो, ठीक है, लेकिन कोई अस्थायी निवासी नहीं बनेगा। ये सबके बीच में एक समझ लो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हुई है। तो ऐसे में भारत जो जाकर के जहाँ पर एक्सपेरिमेंट्स वगैरह करता है उसकी टीम में बांग्लादेश के भी और मॉरिशस के भी कुछ साइंटिस्ट को आने का मौका मिला है। भाई अभी उभर रहे हैं, भारत जैसे देशों के साथ मिलकर के ही तो सीखेंगे। तो अभी भारत में कोलंबो में, कोलंबो यानी श्रीलंका में सुरक्षा कॉन्क्लेव पहल हुई थी एक, और उसी में बातचीत की गई थी कि भारत और भारत के जितने भी पड़ोसी देश हैं जैसे बांग्लादेश, सेशल्स, भारत, श्रीलंका, मालदीव, मॉरिशस, ये सभी लोग जो है मिल करके क्या करेंगे, यहाँ पर आ, मिल करके भारत के साथ रिसर्च वगैरह कर सकेंगे आर्कटिक अभियान में। अच्छा जी, यहाँ भी मालदीव है। अब देखो मालदीव अब रिलेशन तो गड़बड़ हुआ है, देखो भारत इसको आने देता है कि नहीं। फिलहाल तीन से चार महीनों के लिए साइंटिस्ट लोग जाते हैं, यहाँ पर रिसर्च वगैरह करते हैं, फिर वापस चले आते हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस स्थान के बेसन के लड्डू को जीआई टैग दिया गया? तो देखो बेसन का लड्डू भैया ना, ये अयोध्या का हनुमानगढ़ी का बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और हम लोगों ने कई बार खाया हुआ है, हम लोग हनुमानगढ़ी कई बार जा भी चुके हैं। आपसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जाइए अयोध्या में श्री हनुमानगढ़ी में दर्शन कीजिए बजरंगबली का। वहाँ पर बेसन का जो ये लड्डू मिलता है ना, ये बहुत ही मतलब कि नायाब तरीके का होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसको अभी जीआई टैग दे दिया गया। अब अयोध्या के तो समझ लो दिन लौट आए और अयोध्या में इतनी सारी डेवलपमेंट्स हो ही रही हैं। 22 जनवरी को रामलला विराजमान भी होंगे और जैसा कि मैंने आपसे रिक्वेस्ट भी की थी कि आप लोग भी अपने घरों में कुछ नहीं तो अगर आप हनुमान चालीसा पढ़ पाएँ तो हनुमान चालीसा, अगर सुंदरकांड कर पाएँ, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, डेढ़ घंटे से दो घंटे का टाइम लगता है। अगर आप सुंदरकांड का पाठ का कर पाएँ तो सिक्सटी दोहे हैं, सिक्सटी दोहों को आपको चौपाई सहित पढ़ना है।
तो ये कर पाइए तो ये ज़रूर कीजिए, ठीक है। 22 जनवरी को 500 सालों के बाद ऐसा मौका मिल रहा है। आप, मेरी रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ, आप लोग ऐसा करने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। आगे बाकी सबकी अपनी अपनी चॉइस है, सबकी अपनी अपनी मनसा है। कुछ लोग ना कमेंट करके बहुत सारी उल जलूल बातें करने लगते हैं, तब थोड़ा सा कभी कभी गुस्सा लगता है, भाई यार हमारा भी तो कुछ एक चॉइस है। तो कभी कभी जब मैं ये कहूँ कि ये मेरी राय है तो फिर उस पर आप लोग इस बात को लेकर कमेंट मत किया करो कि नहीं नहीं आपको हमारे जैसा होना चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं भाई साहब। चलो, हनुमानगढ़ी बेसन के लड्डू को ये अयोध्या का ये प्रोडक्ट है, इसको जीआई टैग मिला है। रेड आंट चटनी ये उड़ीसा का प्रोडक्ट है, जिसको अभी मिला जीआई टैग। लांजिया सौरा चित्र और डोंगरिया कौन सा, इसको उड़ीसा का है, इसको जीआई टैग मिला। बहुत सारे प्रोडक्ट अभी बीच में मिले हैं जिनको मैंने नहीं बताया है, क्योंकि जीआई टैग से लगातार बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो जा रहे हैं और ये क्वेश्चन मतलब अब तो मुझे नहीं लग रहा है पूछे जाने के चांसेस उतना ज़्यादा होंगे। फिलहाल हस्तनिर्मित कालीन और वांचो लकड़ी के शिल्प को अरुणाचल प्रदेश का ये है, इसको मिला जीआई टैग। ऐसे ही पश्चिम बंगाल के काला नूनिया चावल, सुंदरबन शहद और कांदियाल साड़ियों को मिला जीआई टैग। मेघालय के गारो दमकंदा, लाकाडोंग हल्दी और लरनाई मिट्टी के बर्तन को मिला है। बाकी ये सब चीज़ें मैं कई बार बता चुका हूँ, तो आज मैं आगे बढ़ूंगा। जीआई टैग अब थोड़ा सा ना मतलब इतना ज़्यादा बार ये लोग दे दिए हैं कि अब थोड़ा लेस इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। मुझे नहीं लगता कि एग्जामिनर इससे क्वेश्चन पिक करेगा। फिलहाल मेरा काम है बताना, तो मैं तो बता तो देता ही हूँ, लेकिन मुझे जैसा लग रहा है जहाँ तक कि ये लेस इंपॉर्टेंट हो गया है। घुड़सवारी में अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो देखो, घुड़सवारी में अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं दिव्य कीर्ति सिंह। ये राजस्थान से आती हैं और इनको अर्जुन अवार्ड अभी दिया गया है। ये घुड़सवारी में पाने वाली मेडल पहली महिला बनी है। वैसे अर्जुन अवार्ड वगैरह के बारे में तो मैंने दो तीन बार वीडियो में आपको बता दिया, लिस्ट भी दिखा दी, लेकिन अब चूंकि वहां से कुछ ऐसे एंटी एंटी क्वेश्चन जहां से बन सकते हैं, जैसे ये पहली महिला बनी है घुड़सवारी में, तो इसलिए यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो इसको मैं अलग अलग से आपको दे रहा हूँ। तो यहाँ ये देखो, राजस्थान के नागौर जिले से हैं और या, ये घुड़सवारी में अर्जुन अवार्ड पाई हुई हैं। नागौर जिला अगर आपको याद आ रहा हो तो ये वही जिला है जहाँ उन्नीस सौ उनसठ में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया था, पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी। पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी, राज व्यवस्था लागू की थी। राजस्थान का नागौर जिला सही तो हुआ था, है ना। चलो, तो पिछले पांच वर्षों में अर्जुन अवार्ड पाने वाली राजस्थान की भी एकमात्र महिला है। इसके अलावा एशियाई खेलों में पदक जीतने वाली भी पहली महिला है। क्लियर है? तो ये थे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर भी करना मत भूलना। टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ भेजी जा रही है, तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके रखो, फ्री में पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो। mjt education पर जाना है और आपको डाउनलोड कर लेना है पीडीएफ। कल मैंने आपसे पूछा था क्वेश्चन, पेरिस समझौते में ग्लोबल वार्मिंग को डेढ़ डिग्री सेल्सियस से अधिक होने का लक्ष्य कब रखा गया था? तो 2015 में हो रहा था, रखा गया था। यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति में कुल 21 देश शामिल हैं, जिनमें भारत इस बार मेजबानी करेगा, अध्यक्षता करेगा।
आज आपको क्या बताना है, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2023 में राज्यों की श्रेणी में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? दूसरा, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 के अनुसार भारतीय नागरिकों को कितने देशों में बिना वीजा की यात्रा की अनुमति है? दोनों ही क्वेश्चन अच्छे हैं, दोनों के बारे में आप डिटेल में भी लिख सकते हो। कोशिश करना जरूर डिटेल में लिखने की। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।